हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel study maths 91। तो जैसा कि आप लोगों को क्लासेस नहीं मिल पा रही थी रेगुलर, अब आपको रेगुलर क्लासेस दी जाएंगी। तो आज मैं आपके लिए जो हिंदी के जो टॉपिक करा दिए थे उससे आगे टॉपिक कराऊंगी। बाकी उम्मीद है आप लोगों ने रिवीजन कर लिया होगा उन टॉपिक्स का जो जो आप लोगों के टॉपिक करा दिए गए हैं, ठीक है। तो आज की क्लास मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हिंदी की, और क्या पढ़ाने वाली हूँ मैं आपको, कारक, क्योंकि ये ऐसे चीज़ें होती हैं जो आपके एग्जाम में पूछी ही जाती हैं। कारक चिन्ह, ठीक है, कारक चिन्ह पढ़ाने वाली हूँ मैं आप लोगों के लिए, ठीक है। तो आप लोग पुराना रिवीजन करते रहिए, बाकी मैं आपको कारक कारक पढ़ाऊंगी। तो कारक में क्या होता है, देखिए कारक को पहचानते कैसे हैं, तो उसके लिए हमें किस तरह से याद करना है, कैसे क्या ट्रिक होगी, वो मैं आपको इसी वीडियो में बनाऊंगी। तो वीडियो बाकी आप लोग क्या है, थोड़ा सा ढील मत दीजिए पढ़ाई के लिए। आप लोग सोच रहे होंगे पेपर अब तो छः महीने में होना है, लास्ट लास्ट टाइम पे कभी किसी की पढ़ाई नहीं होती है। जो भी पढ़ाई हमारे काम आती है वो हमारी पहले की पढ़ाई काम आती है, ना कि लास्ट टाइम की, ठीक है। तो अपनी पढ़ाई करते रहिए, बिल्कुल भी लापरवाही मत दीजिए। अगर लापरवाही देंगे तो फिर बाद में आप लोगों को पता है अब कंपटीशन थोड़ा सा टफ हो जाएगा, क्योंकि हर बच्चे की जिसको कम टाइम मिला था, कुछ बच्चे पढ़ रहे होंगे, कुछ लापरवाही दे रहे हैं, तो आपको लापरवाही नहीं देनी है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास में देखो क्या कारक क्या होता है, पहले तो आपको कारक होता क्या है, तो देखो कारक चिन्ह के बारे में बात करते हैं। तो कारक चिन्ह आपके कितने होते हैं, कारक चिन्ह आपके कितने होते हैं, आठ। कितने होते हैं, आठ। कारक चिन्ह कितने होते हैं आपके, आठ। दूसरी चीज, ठीक है, कारक का मतलब क्या होता है, का, कारक का मतलब क्या होता है, ठीक है, कारक का मतलब होता है क्रिया को करने वाला, क्रिया को करने वाला, ठीक है, ये याद रखना है, करने वाला। अब देखो कारक चिन्ह आठ होते हैं, कौन कौन से होते हैं वो मैं आपको लिखवाती हूँ, ठीक है। देखो कर्ता, कर्म, अब इसे याद करने की ट्रिक क्या है, देखो कर्ता ने, इस तरह से याद करेंगे, कर्ता, कर्ता ने कर्म को, ठीक है, कर्म को करण, करण से या के द्वारा, ठीक है, करण से या के द्वारा, ठीक है। फिर क्या है, देखो आगे देखते हैं, संप्रदान, संप्रदान, संप्रदान के लिए, संप्रदान के लिए, संप्रदान दिखना चाहिए आप लोगों को साफ साफ, संप्रदान के के लिए। उसके बाद है अपादान से, नेक्स्ट क्या है आपका, अपादान, अपादान से, ठीक है। देखो ये क्या है, ये आपके कारक, ठीक है, कौन सा है, जैसे कर्ता, कर्ता ने कर्म को, ये क्या है आपका विभक्ति, इसे कहते हैं विभक्ति, ठीक है, विभक्ति या परसर्ग कहते हैं इसे, ठीक है। तो अब देखो, अब इसे याद कैसे करेंगे, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए, ये चिन्ह आपको जो ये पहचानेंगे कैसे, जब आप सेंटेंस करेंगे तब मैं आपको बताऊंगी कैसे पहचानेंगे, ठीक है, कैसे पहचानेंगे। फिर क्या है, देखो अपादान से फिर संबंध, ठीक है, क्या है आपका दिख रहा है यहां तक आप लोगों के लिए, संबंध, संबंध क्या होता है, का संबंध होता है आपका का की के, ये होता है आपका संबंध, ठीक है। अधिकरण, अधिकरण कौन से होते हैं, अधिकरण में आता है आपका मैं पर, अधिकरण आपका इधर लिख देती हूँ, दिख नहीं रहा है, ठीक है। अधिकरण में क्या होता है, अधिकरण में मैं पर, मैं पर, ठीक है। और संबोधन में, संबोधन क्या होता है आपका लास्ट, संबोधन में हे, अरे, इस तरह से, ठीक है, ये होता है संबोधन में। तो देखो इसे याद कैसे करेंगे, इसे याद ऐसे ही करेंगे डायरेक्ट, कारक और विभक्ति, जिसे विभक्ति कहते हैं, ठीक है। ये क्या होता है विभक्ति, जो जो आपके कर्ता या सर्वनाम के साथ जो चिन्ह जुड़े होते हैं उन्हीं को आप विभक्ति कहते हैं। किसके साथ, जो शब्द कर्ता या सर्वनाम के साथ जुड़े होते हैं उन्हीं को आप विभक्ति कहते हैं, ठीक है। अब देखो ऐसे, अब इसे याद कैसे करेंगे कारक को, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, दोनों आ सकते हैं, संप्रदान के लिए अपादान से, उसके बाद संबंध का की के और अधिकरण मैं पर संबोधन हे अरे, ये ऐसे ही याद हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा इसमें, ठीक है। ऐसी इसी तरह से याद करोगे तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, ये आपको याद हो गया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। इस तरह से याद रहेंगे तो जब हम एग्जाम में आता है तो ये पूछा जाता है उसमें कौन सा कारक है, कर्ता कारक है या कर्म कारक है या संप्रदान कारक है, इस तरह से पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। अगर हम बात करें कर्ता कारक की तो एग्जाम्पल मैं आपको देके बताऊंगी किस तरह से पहचानेंगे, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, दिख रहा होगा आप लोगों के लिए, ठीक है, ठीक है। चलिए अगर हम बात करते हैं पहले कर्ता कारक की, कौन से कारक की, कर्ता कारक की।
तो देखो कर्ता कारक, कौन सा? कर्ता कारक, ठीक है। कर्ता कारक में क्या होता है? कर्ता कारक में क्या होता है, देखिए कर्ता कारक में होता है जो क्रिया करने वाली होती है वो कर्ता के द्वारा होती है, ठीक है। क्रिया कर्ता के द्वारा होती है, जैसे कर्ता के द्वारा होती है इसमें। और आपका क्या होता है, विभक्ति कौन सी होती है? अगर हम बात करें इसकी विभक्ति कैसे पहचानेंगे, विभक्ति कौन सी होती है इसमें? ने। कौन सी होती है? ने, ठीक है। ये अब इसका एग्जाम्पल देखिए, इसका एग्जाम्पल कैसे होगा, कैसे पहचानेंगे हम कर्ता कारक है, ठीक है। जैसे मैंने लिखा एग्जाम्पल, राम ने पत्र लिखा, राम ने पत्र लिखा, तो देखो राम ने, कर्ता तो आपका राम हो गया, और राम ने, ने क्या हो गया आपका विभक्ति। तो यही इसमें कौन सा कारक है, कर, मैंने अभी आपको ये कर, याद कराए थे, कर्ता ने कर्म को, ठीक है। इसी तरह से करण, इधर लिख लो ये करण से के द्वारा, इस तरह से याद कर लेना, के द्वारा, ठीक है। संप्रदान के लिए, संप्रदान के लिए, संप्रदान के लिए, अपादान से, ये यहाँ पे लिख देने ताकि आप लोग समझ पाए, अपादान से, ठीक है। आपका सम, और संबंध, संबंध क्या है, का की के, का की के, और अधिकरण मैं पर, ठीक है, अधिकरण मैं पर। अब देखिए, अब देखो कर्ता, कर्ता ने, तो देखो कर्ता क्या है, राम ने, तो कौन सा हो गया, कर्ता कारक। क्या हो गया ये, कर्ता कारक। समझ में आ गया ये, ठीक है, ये समझ में आ रहा होगा तो ठीक है। तो ये हो गया आपका कर्ता कारक, ठीक है। बाकी आपका संबोधन क्या होता है, आपका संबोधन होता है हे अरे, है ना, इस तरह से संबोधन, ठीक है। इसमें क्या होता है, अपादान से इसे अलगाव भी, मतलब अलग होना किसी चीज का, ठीक है। अब देखिए आगे बात करते हैं, ये तो हो गया आपका, लेकिन ये ने विभक्ति एक और इसमें याद रखना, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। जैसे आप लोग अगर ने नहीं दिखा आपको तो आप कैसे पहचानेंगे, तो देखो ये जो ने होता है ना, ये हमेशा भूतकाल में आता है। कब आता है, भूतकाल में, याद रखना, ये हमेशा भूतकाल में आता है। अगर ने नहीं आया तो कैसे पता चलेगा आपका। जैसे अब मैंने कहा सीता खाना खाती है, सीता खाना खाती है, ये भी आपका कर्ता कारक ही है, लेकिन ये कैसा है आपका, प्रेजेंट में है, यानी कि आपका प्रेजेंट में है, इसलिए इसमें ने नहीं आया, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका कर्ता कारक। दूसरे कारक की ओर चलते हैं। दूसरा कारक है आपका कर्म कारक। कौन सा है, कर्म कारक।
कर्म कारक, कर्म कारक। तो इसमें क्या होता है, देखो इसमें क्या होता है, कर्म कारक जब क्रिया का फल केवल कर्म पर पड़ता है, जब क्रिया का फल केवल कर्म पर पड़ता है, देखो कैसे कर्म पर पड़ता है, कर्म पर पड़ता है, देखो कैसे, इसकी विभक्ति क्या है आपका को, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल दे के देखते हैं, देखो एग्जाम्पल देखते हैं, इसका एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल देखो, राम ने रावण को मारा, रावण को मारा। तो देखो, या फिर हम ये भी कह सकते हैं जैसे राम ने रावण को, और भी एग्जाम्पल देंगे इसके, तो इसमें देखो राम ने क्या किया, रावण को मारा, कर्ता ने कर्म को, आ गया, कर्ता ने कर्म को, सीधा पूरा दिख रहा है आपको, कर्ता ने कर्म को, तो ये तो हो गया कर्ता ने और कर्म को, किसको मारा, रावण को मारा, तो ये क्या हो जाएगा, को, के क्या है, कर्म को, तो ठीक है, इसमें क्या हो जाएगा, कर्म कारक। समझ में आया? ठीक है, समझ में आ रहा होगा। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं आपका, जैसे अब मान लो बच्चे ने, चलो एक एग्जाम्पल ले लो, बच्चे ने कुत्ते को मारा, कुत्ते को मारा, ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल आपका ये हो गया, ठीक है। तो ये किसका एग्जाम्पल है आपका, कर्म कारक का। किसका एग्जाम्पल है, इसमें क्या है, कर्म ने कर, वो कर्ता ने कर्म को, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को किस तरह से, तो ये हो गया आपका कर्म कारक, ठीक है। चलिए दूसरा आपकी बढ़ते हैं करण कारक की ओर, ठीक है, कौन सा, करण कारक। तो करण कारक में क्या होता है, ठीक है, देखो आपका है करण कारक, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, देखो इसमें होता है जब कर्ता जो होता है, कर्ता कर्म करते समय, कर्म कर्म करते समय, करते समय जिन साधनों का उपयोग करता है, जिन साधनों का उपयोग करता है, उपयोग करता है, उसे ही आप क्या कहते हैं, करण कहते हैं, उन्हें ही करण कारक कहते हैं, उन्हें करण कारक कहते हैं। देखो कैसे, ठीक है, कैसे, देखो एग्जाम्पल देखते हैं आपका, एग्जाम्पल देखते हैं इसका।
एग्जाम्पल क्या है आपका, देखो, राधा चाकू से सब्जी काटती है, सब्जी काटती है। देखो कैसे पता चला, ठीक है। देखो राधा चाकू से सब्जी काटती है, राधा क्या है, कर, करता, राधा क्या है, करता आपका, राधा क्या है, करता है, और काम क्या कर रही है आपका, सब्जी काट रही है। किससे, मैंने क्या बताया, कर्ता कर्म करते समय जिन साधनों का उपयोग करता है, जो साधन चाकू से उसने सब्जी काटी है, तो इसमें क्या हो गया आपका करण कारक, ठीक है। देखो आपका दे रखा है करण से, इसमें क्या आ गया, चाकू से, करण कारक। समझ में आ रहा है? जब भी एग्जाम में आएगा तो आप भूलोगे नहीं, आपको डिटेल में पता होगा, ठीक है। तो आप कभी भी भूलोगे नहीं, वरना क्या होगा, आप अगर से तो दो जगह आता है, ये भी बताएंगे ये और ये कैसे पहचानेंगे, जब दोनों ये कैसे पहचानेंगे, करण कारक है या अपादान कारक है, ये भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये हो गया दूसरा एग्जाम्पल। देखिए इसका, देखो दूसरा एग्जाम्पल है, राम ने रावण को, रावण को बाण से मारा। अब देखो इसको देखना, बाण से मारा, इसको देखना जरा ध्यान से, राम ने रावण को बाण से मारा, ठीक है। अब इसमें देखो कर्ता ने, इसमें तीनों कारक दिखेंगे आपको, कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है, राम ने रावण को बाण से मारा, तो कौन सा का, करण, ठीक है, से आगे से, तो इससे क्या पता चल रहा है, ये आपका करण कारक है, ठीक है। तो दो एग्जाम्पल हो गए, समझ में आ गया होगा आपको करण कारक, समझ में आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। आपके होते कितने हैं कारक, ये आपको याद रखना है, कितने होते हैं, आठ कारक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट बढ़ते हैं आपका कौन सा है नेक्स्ट आपका, संप्रदान कारक, ठीक है, संप्रदान कारक, संप्रदान कारक। इसकी विभक्ति क्या है आपने, इसकी विभक्ति क्या है, के लिए, इसकी विभक्ति क्या है, के लिए। देखो इसमें क्या होता है आपका, इसे कैसे पहचानेंगे, एक तो आपका ये है कि आप पहचान लेंगे इसे किससे, के लिए से, ठीक है। तो अब दूसरा क्या है, इसमें क्या होता है कि इसमें जो आपका विभक्ति होता है उसका मतलब होता है देना, मतलब किसी वाक्य में देना। जैसे कैसे, देखिए इसका मतलब होता है देना, कोई चीज देना, जैसे देखिए किस तरह से, ठीक है। संप्रदान का अर्थ ही होता है आपका देना। अब देखिए इसका एग्जाम्पल देखिए, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है अशोक अशोक माँ के लिए, माँ के लिए दवा लाया, ठीक है। अब देखिए संप्र अशोक माँ के लिए आ गया, संप्रदान क्या होता है, के लिए, अशोक माँ के लिए दवा लाया, ठीक है, समझ में आ गया। तो कर्ता ने, आपको ये याद होना चाहिए सबसे पहले, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबंध काकी के, ये आपको याद होना चाहिए। तो आपको ये समझ में आ गया अशोक क्या किया, माँ के लिए, माँ के लिए क्या लाया, दवा लाया, समझ में आ गया ये। तो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका संप्रदान कारक, ठीक है, संप्रदान कारक, समझ में आया होगा, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल देख लो, इसी का, इसी का दूसरा एग्जाम्पल दे लो, ठीक है। घर के लिए सामान लाओ, घर के लिए, घर के लिए सामान लाओ, ये भी तो आपका सामान लाओ, ठीक है, ये भी आपका किसका एग्जाम्पल हो गया, आपका संप्रदान कारक का। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कौन सा कारक है आपका, अपादान। कौन सा, अपादान। कई बार एग्जाम में अपादान से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि बच्चे इसमें क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। अपादान, अपादान कारक, ठीक है, अपादान कारक। देखो इसमें क्या होता है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु से अलग होती है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु से, वस्तु दूसरी वस्तु से, वस्तु से अलग होती है, अलग होती है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, अब इसका विभक्ति चिन्ह तो पता ही है आपका, से उसमें लिखा भी अलगाव, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, इसका एग्जाम्पल है जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है, पेड़ से पत्ता गिरता है, ठीक है, जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है तो जो पत्ता है वो पेड़ से अलग हो रहा है, ठीक है, जो पत्ता है वो पेड़ से अलग हो रहा है, तो क्या हो गया इसमें, इसमें हो गया आपका अपादान कारक। कौन सा, अपादान कारक, ठीक है, अपादान कारक। ये समझ में आया आप लोगों को, अपादान कारक, ठीक है। तो ये समझ में आ रहा होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। और भी एग्जाम्पल है, जैसे जैसे एग्जाम्पल ले लो, लोग शहर से गांव जाते हैं, शहर से गांव जाते हैं, जाते हैं, इसमें भी क्या होगा आपका, लोग शहर से गांव जाते हैं, तो शहर से गांव जाकर अलग ही तो हो रहे हैं, तो क्या हो गया आपका, अपादान कारक हो गया, ठीक है। ये समझ में आ रहा है अपादान कारक, ठीक है ना, कोई दिक-, दिक्कत, ठीक है। चलिए और देखते हैं इसमें, देखो इसमें अपादान जो होते हैं वो कई कंडीशन में आता है आपका, कैसे कैसे देखिए कई कंडीशन होती हैं इसकी। एक सिंपल कंडीशन तो यही है, आपको ये याद रखना है कि जब कोई वस्तु एक दूसरी वस्तु से अलग होती है तो उसमें अपादान कारक होता है। लेकिन दूसरी, दूसरा क्या है, एग्जाम्पल जैसे देखते हैं, जब एक वस्तु की तुलना की जाती है, ठीक है, जब तुलना की जाती है, जब तुलना की जाती है तब भी आपका अपादान कारक ही होता है। जब तुलना की जाती है, की जाती है तब भी अपादान होता है, तब भी अपादान होता है। देखिए कैसे अपादान होता है, होता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल है अशोक रमेश से अच्छा है, अशोक रमेश से अच्छा है। अब देखिए यहाँ पे कोई चीज अलग तो नहीं हो रही, यहाँ पे कोई चीज अलग हो रही है क्या? है नहीं हो रही, लेकिन फिर भी इसमें क्या है, से आ रही है, से विभक्ति आ रही है। अब आप इसमें कंफ्यूजन हो जाओगे कि करण है या फिर अपादान है, क्योंकि इसमें अलग का भाव तो नहीं है। लेकिन आपको ये चीज भी याद रखनी है, ये कंडीशन है आपकी। कंडीशन क्या है, जब तुलना की जाती है तब भी आपका अपादान कारक ही होता है। जब दो चीजों में तुलना की जाती है तब भी आपका अपादान कारक होता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तब भी कैसा होता है, ये अपादान ही होता है, ठीक है। दूसरी कंडीशन देखो, दूसरी कंडीशन क्या है आपकी, दूसरी कंडीशन है जहां डर का भय होता है, जहां डर का भाव होता है, डर का भाव होता है, ठीक है, भाव होता है, होता है, वहां भी आपका अपादान कारक होता है, वहां भी अपादान कारक होता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए आप, एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है आपका बालक शेर से डरता है, शेर से डरता है। इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्योंकि बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें गलत होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि करण से लगा सकते हैं या फिर अपादान से नहीं लगा पाते हैं, क्योंकि वो समझ नहीं पाते कि इसमें ज़्यादातर सबको ये पता होता है कि अलग होने का भाव होता है। तो इसमें भी क्या होगा, जहाँ डर का भाव होता है वहाँ भी क्या होता है आपका अपादान कारक होता है। क्या होता है, अपादान कारक होता है, ठीक है। तो ये समझ में आ रहा है आपको, वहां भी आपका अपादान कारक होता है, ठीक है, ठीक है। बाकी एक और कंडीशन है आपकी, देखिए, ठीक है। दूसरी कंडीशन है आपकी जिससे ज्ञान प्राप्त किया जाता है, जिससे ज्ञान प्राप्त हो, ज्ञान प्राप्त हो। जैसे आपका देखिए एग्जाम्पल देखिए, आपका एग्जाम्पल क्या है आपका, एग्जाम्पल है आपका छात्र गुरु से पढ़ते हैं, छात्र गुरु से पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें भी क्या है आपका अपादान कारक है, ठीक है। तो अपादान कारक आपको समझ में आ गया होगा किस किस सिचुएशन में हो सकता है, आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे कारक की ओर।
अपादान कारक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब है आपका संबंध कारक, कौन सा कौन सा कारक है आपका? संबंध कारक, ठीक है, संबंध कारक। विभक्ति क्या है इसमें, ये तो आपको पता ही है क्या है, का, की, के, इस तरह से, ठीक है, ये तो आपको पता ही है। अब इसमें क्या होगा, संबंध कारक में क्या होगा, जब इसका ये देख लो, जब संज्ञा या सर्वनाम का, जब संज्ञा या सर्वनाम, सर्वनाम का संबंध बताया जाता है, ठीक है, संबंध बताया जाता है। देखो कैसे, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल देखो, सोहन, सोहन मोहन का भाई है, मोहन का भाई है, ठीक है, ये कैसा है आपका संबंध, ठीक है, संबंध कारक है। कैसे, सोहन जो है वो मोहन का भाई है, ठीक है, तो ये आपका संबंध कारक हो गया मोहन का। अब देखिए और एग्जाम्पल देखिए आपका, देखिए दूसरा एग्जाम्पल देखिए, सीता, सीता सोहन की बहन है, सोहन की बहन है, ठीक है, इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये आपका कौन सा हो गया, आपका संबंध कारक हो गया। संबंध कारक में क्या है, काकी के, यही आपका वो संबंध कारक बहुत इजी होता है, इसमें कुछ नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आपका कौन सा, अधिकरण मैं पर, अधिकरण मैं पर, कौन सा अधिकरण मैं या पर, अधिकरण कारक, अधिकरण कारक, जिसमें क्या होता है आपका मैं और पर होता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखिए, इसका एग्जाम्पल आप देखिए, इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल है पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, पेड़ पर पक्षी बैठे हैं। तो देखिए पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, तो ये क्या हो गया आपका अधिकरण हो गया, ठीक है। दूसरा देखो, मेज पर पुस्तक रखी है, मेज पर पुस्तक रखी है, पुस्तक रखी है, ये भी कौन सा हो गया आपका अधिकरण कारक हो गया, ठीक है। समझ में आ रहा है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा एग्जाम्पल देखो, आपकी देख लो, सीता गाड़ी में बैठी है, सीता गाड़ी में बैठी है, गाड़ी में बैठी है, ठीक है, ये हो गया आपका। देखो आप एक ही क्लास पूरी करोगे लेकिन आपका कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा, चाहे वो कैसा भी आपका पूछा जाए, ठीक है। तो ये हो गया आपका अधिकरण। लास्ट बताया आपका संबोधन कारक, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, कोई भी आपका क्वेश्चन छूटेगा नहीं इस क्लास को करने के बाद में, ठीक है। लास्ट है आपका संबोधन, ठीक है, संबोधन कारक, संबोधन कारक, इसमें क्या होता है आपका हे या अरे। देखो कैसे एग्जाम्पल देखते हैं, इसका एग्जाम्पल देखो, इसका एग्जाम्पल, हे भगवान हमारी रक्षा करो, हमारी रक्षा करो, ठीक है। ये क्या हो गया आपका, हे भगवान हमारी रक्षा करो, हे आ गया, ठीक है, हे भगवान हमारी रक्षा करो, ठीक है। दूसरा है अरे मोहन, अरे मोहन इधर आओ, अरे मोहन इधर आओ, आ ओ, अरे मोहन इधर आओ, ठीक है। ये हो गया आपका अरे मोहन इधर आओ, ठीक है। तो ये क्या सा हो गया आपका, संबोधन कारक हो गया। आपको समझ में आ गए होंगे। तो आपके कारक कितने होते हैं, कारक चिन्ह आपके आठ होते हैं। कितने कारक होते हैं आपके, आठ होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, आठ। इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं आपके। अब ये आपको सबसे जरूरी है ये याद करना, ये याद होगा तो आप सारे क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक है। बाकी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, मैंने आपको हर चीज़ डिटेल में बताई है ताकि आप कोई भी क्वेश्चन गलत ना कर पाएँ, क्योंकि कभी-कभी हम चिन्ह देखकर क्वेश्चन गलत कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि दो चिन्ह एक दूसरे से कभी-कभी जुड़ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, क्लास को पूरी देखना है और अच्छे से क्लास को समझना है। बाकी इसका जो क्वेश्चन बनते हैं उस पर भी मैं क्लास आपको जरूर लेके आऊँगी। बाकी हर टॉपिक आपको क्लियर कराया जाएगा, कोई भी टॉपिक आपको छोड़ा नहीं जाएगा जो यूपी पुलिस में आता है, क्योंकि आपका एक भी क्वेश्चन हिंदी से नहीं छूटना चाहिए, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही। क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। चलिए, जय हिंद, जय।